जय माता दी, ओम नमः शिवाय। बोलिए उमापति शिव शंकर भगवान की जय। प्रिय भक्तगणों, सावन के महीने में जितना महत्व शिव पूजन का होता है, उतना ही महत्व देवी पूजन को भी दिया जाता है। इस सावन के पवित्र महीने में कई रूपों में माँ पार्वती की पूजा की जाती है एवं देवियों के कथाओं को सुनने का नियम होता है। तो आज मैं सुना रही हूँ देवी पार्वती के ही स्वरूप चार प्रमुख चार दिशाओं की देवी माँ की कथाएं, जिसे पढ़ने वाला, सुनने वाला तथा हुंकारा भरने वाला सभी स्त्री पुरुषों की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। अशुभ शुभ में बदल जाते हैं। देवी माँ की कृपा से संतान एवं सुहाग की रक्षा होती है। इनकी पूजा से रोग, शोक, दुख, मृत्यु भय समाप्त हो जाता है। घर परिवार में खुशहाली आती है। देवी पुराण के अनुसार देवी के विभिन्न रूपों की कथा महिमा को सुनने वाला परम पद को प्राप्त करता है। वह निश्चय ही किसी पुण्य कर्मों से प्रेरित होकर माता रानी के कथाओं को सुनने का सौभाग्य प्राप्त करता है। तो आप सभी भक्तगण अपनी सभी कष्टों से मुक्ति के लिए माता पार्वती से प्रार्थना करते हुए कथा को बड़ी श्रद्धा तथा प्रसन्न चित मन से पूरा सुनिएगा। कथा को आधा अधूरा सुनने से कथा खंडित हो जाती है, जिसका परिणाम भी शुभ नहीं होता। तो इसीलिए माता रानी का जयकारा लगाते हुए कमेंट में जय माता दी, हर हर महादेव लिख दीजिए और कथा को पूरा सुने। सबसे पहले आइए सुनते हैं पूर्व दिशा की माता पार्वती स्वरूप अवसान माता की कथा। इनकी कृपा से धन धान की प्राप्ति होती है। एक गांव में एक सास और बहू रहा करती थी। बहू अपने सास से बहुत ज़्यादा गुस्सा करती थी, क्योंकि सास थोड़ा सा बूढ़ी हो चुकी थी और वह कुछ काम भी नहीं कर पाती थी। तो इस प्रकार करते करते दोनों में कलह बनती जा रही थी। हमेशा बहू सास को ताने देती रहती थी कि आप अम्मा जी कुछ काम नहीं करती हो, आपसे कुछ नहीं होता, घर बैठी रहती हैं। अम्मा बेचारी लाचार थी तो कुछ बोलती नहीं। एक दिन बहू ने कहा, अम्मा आप बैठी नहीं रह सकती हो, अब आप घर में हो तो कुछ काम आपको करना पड़ेगा। सास ने कहा, इस उम्र में मैं क्या काम कर सकती हूँ बहू? इस उम्र में अगर तुम मुझे रोटी नहीं दे पाओगी तो फिर क्या होगा मेरा, मैं कहाँ जाऊंगी, क्या काम करूंगी? बहू ने कहा, एक काम करिए, आप सुबह दूध बेच आया करिए पूरे गांव में, आपसे मैं एक महीने का पूरा हिसाब अंत में लूंगी। बेचारी सास अब सोच रही थी कि इस उम्र में मैं सुबह सुबह दूध लेकर पूरे गांव-गांव गली-गली कैसे जाऊंगी।
सोचा कि चलो कोई बात नहीं, जाना तो पड़ेगा ही, अब लाचारी है, मजबूरी है तो जाना पड़ेगा। सुबह हुई, जल्दी डब्बा लेकर बहू ने भर दिया। बोला, दूध बेचकर आओ, जल्दी आना दूध बेचकर, और महीने का महीने आपसे हिसाब लिया करूंगी। अब आप घर में बैठ नहीं सकती। सास जाकर एक पीपल के पेड़ के नीचे बैठ गई। वह सोचने लगी, बैठे बैठे कि इस बुढ़ापे में मुझे क्या क्या दुख देखने को मिलता है। देखिए, मेरी अपनी बहू ने मुझे घर में ऐसे ऐसे ताने दे रही है कि घर में बैठकर खाती हो, अब मैं कैसे गली गली जाकर दूध बेचूं। इतना सोचते सोचते उसको दो घंटे बीत गए। वह मन में सोचने लगी कि एक काम करती हूँ कि दूध को यहीं गिरा कर चली जाती हूँ, और अब दूध को उसी पीपल के पेड़ के नीचे डाल दिया और घर आ गई। बहू ने फिर कुछ नहीं बोला। उसने सोचा चलो पैसे ली होगी, महीने के अंत में मांग लूंगी। ऐसे करते करते सास को एक महीना पूरा हो गया। अब वह दिन आ गया जब उसको हिसाब देना था। अब वह फिर से दूध लेकर चली गई और पीपल के पेड़ के नीचे बैठ गई और रोने लगी, बहुत ज़्यादा रोने लगी और बोलने लगी, अब मैं क्या करूं, कैसे घर जाऊं, बहू को हिसाब क्या दूंगी, जब मैंने कभी दूध बेचा ही नहीं तो मैं हिसाब कहाँ से दूंगी। पूरा दूध तो इस पीपल के पेड़ के नीचे डाल देती थी। अब उसके रोने की आवाज़ सुनकर वहां से अवसान मैया गुजर रही थी। उन्होंने देखा कि एक बुढ़िया रो रही है। वह आकर पूछने लगी, आप क्यों रो रही हो? तो बुढ़िया ने कहा कि मैं आपको क्या बताऊं, क्या आप मेरे दुख को दूर कर दोगी? बहुत कहने पर सास ने बताया कि मेरी बहू मुझे बहुत ज़्यादा कष्ट देती है। तो अवसान माता ने कहा, हे बूढ़ी अम्मा, आप मुझे अपनी पूरी बात बताइए कि क्या हुआ है। तो उसने बताया कि बहू मेरे साथ बहुत ज़्यादा गलत व्यवहार करती है, घर पर बोलती है कि तुम बैठे बैठे क्या करोगी, कुछ काम वाम किया करो। तो मुझे सुबह सुबह दूध बेचने भेज देती है और कहती है कि महीने होने पर तुमसे हिसाब करूंगी। अब मुझे हिसाब देने का समय आ गया। रोज तो दूध बेच नहीं पाती थी, मेरे घुटनों में इतना दर्द होता है, कमर में दर्द होता है, तो मैं आती थी इस पीपल के पेड़ के नीचे बैठ जाती थी और सारा दूध इस पीपल के पेड़ में चढ़ा जाया करती थी। अब वह दिन आ गया जब मुझे अपनी बहू को हिसाब देना पड़ता है। यह कहते हुए बूढ़ी अम्मा जोर जोर से रोने लगी और बोलने लगी, आज मैं हिसाब कैसे दूंगी, आज तो बहू पता नहीं क्या करेगी मेरे साथ। इतना सुनते ही अवसान माता थोड़ा सा दुखी हुई और बोली, बहू अपनी सास के साथ ऐसा कैसा कर सकती है, अवसान माता ने कहा, एक काम करो, आप जितनी भी पीपल के पत्ते हैं सूखे गिरे हुए हैं, आप लेकर अपनी आंचल में भर लो और अपनी बहू के आंचल में डाल देना। तो उस बुढ़िया ने कहा, अरे इस तरह करने से क्या मेरा दुख दूर हो जाएगा? तो माता ने कहा, हाँ जरूर हो जाएगा, और अगर तुम्हारा दुख दूर हो जाएगा तो तू अवसान माता की पूजा करना मत भूलना। तो बूढ़ी माता ने कहा, ठीक है, मैं देखती हूँ। और उसने अपने आंचल में पूरे पत्ते समेट लिए, अपने घर चली गई। घर जाते ही जैसे ही पहुँचती है, बहू ने पूछा, बूढ़ी अम्मा आंचल में बहुत सारा कुछ लेकर आई है। तो बहू ने बोला, क्या बात है, अभी हिसाब देने आ गई क्या? तो अम्मा ने कहा कि हाँ, ऐसा ही समझ लो बेटा, हिसाब ही तो है। वह बहुत ही खुश हुई। बहू बोली, अरे वाह, इतना सारा पैसा कहाँ से लाई? सास ने कहा, एक काम करो बहू, अपना आंचल फैलाओ और मैं अपने आंचल में से डाल देती हूँ। तो बहू खुशी के मारे अपना आंचल फैला देती है। बहू को उसमें खूब सारे धन दौलत पैसा रुपया जेवर सब कुछ दिखाई देता है। तो वह बहुत ज़्यादा खुश हुई। एक महीने के दूध में इतना सारा रुपया कहाँ से, आपने कैसे किया? बूढ़ी भी बहुत चकित रह गई कि मैंने तो पीपल के पत्ते डाले थे। बूढ़ी माँ मन ही मन सोचने लगी कि लगता है अवसान माता ने दिया है। अब बहू माँ से पूछने लगी कि माता, इतने सारे पैसे कहाँ से आपको मिलते हैं? तो सास ने बहू को सारी कहानी सुनाई। बहू कहने लगी, कल से दूध लेकर मैं जाऊंगी। एक काम करो, अब मुझे बताओ कि क्या क्या आपने किया था, पूरा विधि सहित वैसे ही करूंगी, शायद अवसान माता मुझे भी दे दे। बूढ़ी अम्मा ने कहा कि करके देख लो। अब सुबह हुई, बहू भी अपना दूध लेकर आई और पीपल के पेड़ के नीचे चढ़ाकर चली आई। एक महीना बीत गया। तब बहू जाकर बैठकर रोने लगी कि अब मैं कैसे दूंगी, क्या करूं। यह सुनकर अवसान माता बहू से पूछने लगी कि क्या हुआ? तो उसने झूठ में ही बोल दिया कि मेरी सास मुझे ज़्यादा परेशान करती है, मुझसे बोलती है कि दूध बेचकर पैसे लेकर आओ, मैं क्या करूं, मैं दूध तो इसमें चढ़ा दी, अब क्या करूं। तो अवसान माता ने कहा, एक काम करो, पीपल का पत्ता अपने आंचल में भर लो और ले जाकर अपने अंगने में रख देना। उसने कहा, ठीक है। खुशी खुशी वह लालची बहू पीपल के सारे पत्ते अपने आंचल में इकट्ठा कर लेती है और भागते हुए आंगन में आई। जैसे ही उसने आंगन में डाला तो देखा उसमें बिच्छू, सांप, दुनिया भर के जीव जंतु पड़े थे और उसकी तरफ दौड़ने लगे। तब वह अवसान माता के पास गई तो माता ने कहा, तू अपने सास के साथ बहुत ज़्यादा गलत व्यवहार करती थी। वह बता रही थी कि उन्हें दो रोटी खाने को नहीं दे रही थी तू, इसीलिए तुम्हारे साथ ऐसा हुआ है। तो वह बहू अवसान मैया से हाथ जोड़कर क्षमा मांगने लगी। प्रिय भक्तगणों, माता बड़ी दयालु हैं। उसको रोते हुए देखकर उसे क्षमा कर दिया और कहा, अपनी सास की खूब सारी सेवा करो, अच्छे से घर में मिल बांट कर दोनों लोग रहो और गुरुवार आए तो अवसान माता की पूजा कर अवसान मैया की आरती करो, अवसान माता की कथा सुनो, तुम्हारे घर में धन दौलत की कमी नहीं रहेगी। बहू ने अपनी सास से क्षमा मांगा और घर में दोनों खुशी खुशी रहने लगे। खूब विधि विधान से आवाहन कर अवसान माता का गीत गाकर पूजा किया। तो जिस प्रकार अवसान माता ने उस बूढ़ी सास की लाज बचाई, घर में सुख शांति दी, उसी प्रकार माता रानी आप सभी भक्तगणों पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना। जय माता दी। प्रिय भक्तगणों, अब आइए सुनते हैं पश्चिम दिशा की माता आस माता की कथा। इनकी कृपा से खोया हुआ मान सम्मान पुनः प्राप्त होता है तथा घर में सुख समृद्धि आती है। पुराने समय में असलिया नाम का एक व्यक्ति एक नगर में रहा करता था। उस असलिया को जुआ खेलने की रुचि थी। वह सदैव ब्राह्मणों को भोजन भी कराता था। वह हारे या जीते, वह सदैव ब्राह्मणों को भोजन कराता था। इस तरह जुआ खेलते रहने और ब्राह्मणों को भोजन कराते रहने से उसकी भाभियों को यह सब पसंद नहीं आता था। इस तरह कुछ समय चला, ऐसा चलता रहा, लेकिन एक दिन उसकी भाभियां परेशान होकर उसको अपने घर से बाहर निकाल दिया। इस तरह घर से निकाल देने से वह दुखी हुआ, सोचने लगा कि कैसे अपना जीवन जीना है। इस तरह सोचते विचारते हुए वह घूमते घूमते दूसरे नगर में पहुंचा। वह आस माता का नाम मन में दोहराते हुए जगह जगह नगर में भ्रमण करने लगा और एक जगह जाकर बैठ गया। उसने आसपास के लोगों के द्वारा नगर में प्रचारित किया कि एक उच्च कोटि का जुआ खेलने वाला आया है। यह बात उस नगर के राजा के कानों तक पहुंची। तब उस नगर के राजा ने अपने सिपाहियों को भेजकर उसको जुआ खेलने के लिए बुलाया। इस तरह असलिया सिपाहियों के साथ नगर के राजा के दरबार में जा पहुंचा। राजा को नमस्कार करता है। तब राजा उसका परिचय पूछते हैं। तब वह अपना पूरा परिचय देता है। तब राजा कहते हैं कि तुम अपने आप को उच्च कोटि का जुआरी समझते हो, तो मुझे जुआ में हरा कर दिखाओ। तब असलिया जुआरी बोलता है कि हे राजा जी, आपसे मेरी कहाँ तुलना है। मैं ठहरा एक जुआ खेलने वाला और आप तो इस नगर के स्वामी हैं।
मैं जुआ में जीत गया तो मेरे द्वारा जीती गई कोई भी वस्तु वापस नहीं लेना और मेरे प्राणों की रक्षा का वचन देवें। राजा बोला कि हे जुआ खेलने वाले असलिया, तुम जुआ में जीत जाओगे तो तुम्हारे द्वारा जीती गई कोई भी वस्तु तुमसे वापस नहीं ली जाएगी और तुम्हारे प्राणों को कोई तरह का खतरा नहीं होगा। इस नगर का राजा ईश्वर को साक्षी मानकर वचन देता है। इस तरह वचन के बाद राजा और असलिया के बीच जुआ कार्यक्रम शुरू हुआ। उस जुआ कार्यक्रम में कभी राजा की बाजी होती तो कभी असलिया की बाजी होती। इस तरह काफी समय तक जुआ का खेल चलता रहा और राजा अपनी सभी वस्तुओं को हार रहे थे। तब राजा अपनी सभी वस्तुओं को हार गए। तब असलिया बोला कि हे महाराज, अभी भी आप अपनी सभी हारी हुई वस्तुओं को वापस जीत सकते हैं। आपके पास आपका राज्य जुआ के खेल में दाव पर लगाइए, जिससे आप वापस जीत सकते हैं। राजा ने बिना सोच विचारे अपना राज्य जुआ के खेल में दाव पर लगा दिया और अपने राज्य को जुआ में हार गए। इस तरह वचनबद्ध राजा कुछ नहीं कर सके। अपना राज्य उस जुआ के खेलने वाले असलिया को देकर नगर छोड़कर राजा वहां से चले गए। असलिया इस तरह खुद उस नगर को जीतकर राजा बन गया। इस तरह असलिया अपने जीते हुए राज्य पर सुख सुविधाओं से जीवन जी रहा था। उधर असलिया के घर में अकाल पड़ने लगा, जिससे उसके भाभी, उसके परिवार के लोगों को भोजन की कमी होने लगी। इस तरह उसके परिवार के लोग चिंतित रहने लगे। थोड़े समय बाद असलिया के परिवार के लोगों का अन्न धन समाप्त हो गया। तब उनको किसी दूसरे नगर के लोगों से ज्ञात हुआ कि दूसरे नगर में तुम्हारा भाई, पुत्र और तुम्हारा देवर राजा बन गया है और उस नगर में पूरी तरह से खुशहाली है। तुम अब अपने भाई असलिया के पास क्यों नहीं चले जाते हो? इस तरह उसके परिवार के सभी लोग, जिनमें उनकी माता, भाई और भाभी, उनको देखने और उससे मदद के लिए उसके नगर की ओर चल पड़ते हैं। जब वे सभी उस असलिया के नगर में पहुंचते हैं और उसको देखते हैं, तब उसके माँ अपने बेटे को राजा बना देखकर आंखों में आंसू आ गए। राजा के रूप में असलिया अपनी माता को इस तरह रोते देखकर अपनी माता के चरणों को स्पर्श करता है। तब उसकी माता ने कहा, मैं आस माता के व्रत का उद्यापन करूंगी। तब सब लोगों ने घर जाकर आस माता का व्रत किया और उद्यापन किया।
हे आस माता, जैसे तुमने असलिया को राजपाट दिया, वैसे ही सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करना, सबका खोया हुआ मान सम्मान उन्हें प्राप्त कराना और व्यक्ति के घर में सुख समृद्धि लाना। जय हो आस माता। प्रिय भक्तगणों, अब आइए श्रवण करते हैं उत्तर दिशा की अधिष्ठात्री माता चटपटा माता की कथा। इनकी कृपा से पुत्र की प्राप्ति होती है, तो इस कथा को पूरे अंत तक अवश्य सुनिएगा। एक गांव में एक वृद्ध बूढ़ा और बुढ़िया रहा करते थे और उनकी कोई संतान नहीं थी। बस जीवन ऐसे ही चल रहा था। एक दिन की बात है, उनके पड़ोसन की एक औरत शाम को बुढ़िया के पास आई और कहने लगी, अम्मा कल हमारे यहाँ चटपट माता की पूजा है और आपको सुबह आना है। और इस तरह से अम्मा को निमंत्रण देकर चली गई। अब सुबह हुआ, अम्मा भी जल्दी जल्दी अपना सारा काम करके नहा धोकर पूजा के लिए पड़ोसन के यहाँ जाने लगी। तो अम्मा ने अपने आदमी से कहा कि हम पूजा में जा रहे हैं, आप घर देखिएगा। तो वह कहते हैं, ठीक है जाओ, लेकिन हमारे लिए प्रसाद लेते आना। तो कहती है, ठीक है। अब अम्मा चटपट माता की पूजा में पहुंची और वहां खूब विधि पूर्वक पूजा पूरा हुआ। फिर सब औरतें माता रानी के पास का फूल और अक्षत प्रसाद के रूप में लेकर अपने घर को गईं। प्रिय भक्तगणों, क्योंकि आपको बता दें कि चटपट माता की पूजा में केवल प्रसाद पेड़ा ही मिलता है और वह भी वही औरत को खा लेना होता है, घर नहीं लाना होता है। तो फिर अब अम्मा के पति प्रसाद का इंतजार कर रहे थे। अम्मा घर पहुंची तो उन्होंने प्रसाद मांगा। अम्मा उनको प्रसाद के रूप में वही फूल और अक्षत दिया। तो वह प्रसाद देखकर नाराज हो गए। अम्मा से कहने लगे, क्या तुम भी यही पाई हो? अम्मा कहने लगी कि नहीं, हम तो पेड़ा खाए हैं। यह सुनकर वह बूढ़े बाबा नाराज हो गए और प्रसाद फेंक दिया और कहने लगे कि चटपट माता फटपट माता, हम कुछ नहीं मानते। अगर वह इतनी शक्तिशाली हैं तो आपको एक पुत्र दे दें। बस यह कहकर वह चले गए। अब दिन पर दिन बीतता गया। अम्मा का धीरे धीरे अब पेट भी फूल रहा था। लोग उनसे सवाल जवाब भी करने लगे कि अम्मा, कैसे यह आपका पेट इस उम्र में फूल रहा है? तो फिर अम्मा भी उसको बता देती हैं कि भैया, बच्चा होने वाला है। अब इसी तरह छः महीने, आठ महीने, नौ महीना बीता। अम्मा ने एक पुत्र को जन्म दिया। अब धूमधाम से उसका जन्म उत्सव हुआ, बरही हुई। सब कुछ निपट जाने के बाद अम्मा ने बाबा को याद दिलाया कि आपने चटपट माता को कुछ कहा था, वह शक्तिशाली नहीं है। तो बाबा को सब बात याद आ गई और कहें कि हाँ, बहुत गलती से कहे थे, हम क्षमा मांगते हैं, चटपट माता बहुत शक्तिशाली हैं। तो अम्मा कहीं, जाओ अब ग्यारह सुहागिनों को बुला कर लाओ और हम चटपट माता की पूजा करेंगे। तो बाबा ने कहा, हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं। तो सभी सुहागिनों को बुलाया गया, खूब धूमधाम से पूजा हुआ, चटपट माता की आरती की गई। तो इस तरह माता रानी की कृपा से बुढ़ापे में अम्मा और बाबा ने एक पुत्र को प्राप्त किया। हे चटपट माता, आप अपने सभी भक्तों का कल्याण करना, जिन माताओं की गोद सोनी है उनका गोद हरा भरा करना, उन्हें संतान की प्राप्ति कराना। जय हो पार्वती स्वरूपा चटपट माता की जय। प्रिय भक्तगणों, अब आइए सुनते हैं चौथी कथा, दक्षिण दिशा की माता गाज माता की कथा। इनकी कृपा से संतान पर आई संकट कट जाते हैं तथा लंबी आयु का वरदान प्राप्त होता है। पुराने समय में एक राजा के कोई संतान न थी। राजा रानी संतान के न होने से बड़े दुखी थे। एक दिन रानी ने गाज माता से प्रार्थना की कि अगर मेरे गर्भ रह जाए तो मैं तुम्हारे हलवे की कढ़ाई करूंगी। इसके बाद रानी गर्भवती हो गई। राजा के घर पुत्र पैदा हुआ, परंतु रानी गाज माता की कढ़ाई करना भूल गई। इस पर गाज माता क्रुद्ध हो गई। एक दिन रानी का बेटा पालने में सो रहा था। आंधी पालने सहित लड़के को उठा ले गई और एक भील भीलनी के घर पालने को रख दिया। जब भील भीलनी जंगल से आए तो उन्होंने अपने घर में एक लड़के को पालने में सोता हुआ देखा। भील भीलनी के कोई संतान न थी। भगवान का प्रसाद समझकर दंपत्ति बहुत प्रसन्न हुए। वहीं एक धोबी राजा और भीलनी दोनों के कपड़े धोता था। धोबी राजा के महल में कपड़े देने गया तो महल में शोर हो रहा था कि गाज माता लड़के को उठाकर ले गई। धोबी ने बताया, मैंने आज एक लड़के को भीलनी के घर में पालने में सोते हुए देखा है। राजा ने भील दंपत्ति को बुलाया। भील दंपत्ति ने कहा, हम गाज माता का व्रत करते हैं, गाज माता ने ही हमें बेटा दिया है। यह सुनकर रानी को अपनी भूल का एहसास हो गया। रानी गाज माता से प्रार्थना करने लगी कि हे गाज माता, मेरी भूल के कारण ऐसा हो गया और मुझे पछतावा होने लगा। हे गाज माता, मेरी भूल क्षमा कर दो, मैं आपकी कड़ाही अवश्य करूंगी, मेरा पुत्र दे दो। गाज माता ने प्रसन्न होकर उसका पुत्र उसे दे दिया तथा भील दंपत्ति को भी कुछ दिनों बाद पुत्र की प्राप्ति हो गई।
तथा भील दंपति का घर भी संपन्न हो गया तथा एक पुत्र भी प्राप्त हो गया। तब रानी ने गाज माता का श्रृंगार किया, उनकी शुद्ध घी के हलवे की कड़ाही की। हे गाज माता, जैसे तुमने भील दंपति को धन दौलत और पुत्र दिया, उसके पुत्र की रक्षा की, वैसे ही आप सभी माता पिता के पुत्रों की रक्षा करना। वे जहाँ भी हो सुखी हों, अपने माता पिता के आंचल से लगे रहें। जय हो गाज माता, आपकी कृपा अपरंपार है। तो प्रिय भक्तगणों, एक बार प्रेम से बोलिए पार्वती पते हर हर महादेव। जय भोलेनाथ, जय हो माता पार्वती, आपकी कृपा अपरंपार है मैया। आप अनेकों नामों से अनेकों रूपों में लोगों के द्वारा पूजी जाती हैं। हे माता, जैसी जिसकी श्रद्धा हो आप उसके श्रद्धा के अनुसार उनका कल्याण करना। जय माता दी। प्रिय भक्तगणों, उम्मीद करती हूँ कि हमारे द्वारा सुनाई गई कथा कहानी आपको बहुत ही पसंद आई होगी। यदि आपने हमारे यदि आपको हमारी कथाएं पसंद आती हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। कमेंट में ओम नमः शिवाय लिखकर बेल बटन को भी जरूर दबाइएगा। आप सदैव प्रसन्न और चिंता मुक्त रहें, इसी कामना के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।